Hello friends, welcome to G V S classes. आज मैं आप लोगों को नेक्स्ट चैप्टर पढ़ाने वाला हूं जो कि है डिफ्टोंग्स। डिफ्टोंग्स एंड वॉवल्स में क्या डिफरेंस है? आपने वॉवल साउंड पढ़ा था, फिर उसके बाद upward and downward R and H पढ़ा था। अब आपका अगला चैप्टर जो है वो डिफ्टोंग है। डिफ्टोंग्स होते क्या हैं और उनका यूज़ कैसे किया जाता है, तो आज हमको यही समझना है। सबसे पहले आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि डिफ्टोंग्स को समझिए, डिफ्टोंग्स होते क्या हैं। डिफ्टोंग्स मतलब जहाँ पे दो वॉवल साउंड एक साथ आ रहे हो उसको क्या बोलते हैं? डिफ्टोंग बोलते हैं। एज एग्जांपल, जैसे आ का साउंड और ई का साउंड एक साथ आ जाए तो उसको क्या बोलते हैं? आई बोलते हैं। जैसे आपने अभी तक जितने वर्ड्स पढ़े थे, पा may we all go to, that pen is not much good, ये सारे वॉवल्स एक एक करके आते थे, दो स्ट्रोक के बीच में सिर्फ एक साउंड होता था। बट यहाँ पे अब कैसा नहीं है, यहाँ पे डिफ्टोंग्स मतलब कि दो वॉवल साउंड जहाँ एक साथ आ जाएं, जैसे आई का हो गया, आ ऊ का हो गया, नाव का हो गया, एंजॉय का हो गया, म्यूजिक का हो गया। ये चार वर्ड्स ऐसे हैं, कौन कौन से हैं चलिए देखते हैं। चैप्टर नंबर फाइव आपका मैंने बताया डिफ्टोंग्स, ठीक है। डिफ्टोंग्स कौन कौन से होते हैं? आई, नाव, तीसरा कौन सा है? एंजॉय, चौथा म्यूजिक। अब ये चार वर्ड ऐसे हैं जो कि आपको बता रहे हैं कि कौन कौन से डिफ्टोंग के साउंड कौन कौन से हैं। जैसे आई देखिए, आई में कौन कौन सा आ रहा, एक तो डॉट आ रहा है, दूसरा डैश का वॉवल साउंड आ रहा है, सॉरी एक तो आ का आ रहा है, दूसरा ई का आ रहा है, दोनों ही डॉट आ रहे हैं, तो ये क्या हो गया? आई हो गया। आई का एक साइन दिया गया है। उसी तरह से नाव, आ का साउंड और ऊ का साउंड, मतलब डॉट और डैश, ये दो वॉवल साउंड्स एक साथ आए हुए हैं जिसको कि नाव का साउंड दिया गया है। फिर एंजॉय, एंजॉय का साइन इस तरह से बनता है, अ और ए का साउंड इसमें आ रहा है। म्यूजिक में देखिए ई का साउंड और ऊ का साउंड आता है, मतलब कि डॉट और डैश का वॉवल साउंड एक साथ आ रहा है। ये चारों आप नोट करिए, आई नोट करिए, now, enjoy, music. Now में ओ डब्ल्यू का साउंड है, आई में आई का है, ऑय में ओ वाई का है और म्यूजिक में यू का है, ठीक है। इसको नोट करिए।
अब यहाँ पे जैसे आपने देखा कि चार सिर्फ दिए हुए हैं डिफ्टोंग्स जो कि इस चैप्टर में आपके आ रहे हैं। वॉवल साउंड आपके बारह थे और वॉवल साउंड की प्लेसिंग फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों प्लेसेस पे था, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपकी प्लेसिंग इस तरह से होगी, आई आपका फर्स्ट प्लेस पे बनेगा, नाउ आपका थर्ड प्लेस पे बनेगा, एंजॉय आपका फर्स्ट प्लेस पे बनेगा एंड म्यूजिक थर्ड प्लेस पे बनेगा। ठीक है, डिफ्टोंग्स कभी भी ऑन the line नहीं बनते हैं, मतलब कि सेकंड प्लेस पे डिफ्टोंग्स नहीं बनते हैं। इसको आपने नोट कर लिया होगा। चलिए आगे देखते हैं। अब इसका यूज कैसे करते हैं, कुछ वर्ड्स बनाता हूं, जैसे कि टाइम। टाइम। अब टाइम लिखने के लिए आ और ई दो वॉवल साउंड एक साथ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? तो हमने क्या बनाया, टी बनाया और एम बना दिया। अब यहाँ पे आई का डिफ्टोंग जो कि ये दिया हुआ है, इसको कहाँ पे लगाया, टी के आफ्टर में लगा दिया, क्या हो गया, टाइम हो गया। ठीक है, टायर लिखना है, टी के साथ डाउनवर्ड are बना दिए, आई का डिफ्टोंग लगा दिया, क्या हो गया, टायर हो गया। तो यहाँ पे बना कि नहीं बना, आई का डिफ्टोंग यूज हुआ। अब आपको लिखना है काउ लिखना है, काउ, के के बाद आओ का डिफ्टोंग क्या हो गया, काउ। ठीक, काउड लिखना है, काउड। काउड में देखिएगा के और डी बन रहा है, के लाइन के ऊपर जा रहा है और डी लाइन के नीचे है। क्यों? क्योंकि हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक के बाद अगर कोई डाउनवर्ड स्ट्रोक आ रहा है तो हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक लाइन के ऊपर रहेगा। ठीक है, एज एग्जांपल जैसे कि फर्स्ट प्लेस का साउंड आ रहा है, जैसे कि आपको लिखना है गॉट, सेकंड प्लेस का आ रहा है जैसे लिखना है आपको गेट, और थर्ड प्लेस का साउंड आ रहा है जैसे आपको लिखना है नीट। ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक्स लाइन के ऊपर रहेंगे। ठीक है, तीनों ही कंडीशन में लाइन के ऊपर रहेंगे अगर उसके बाद कोई डाउनवर्ड स्ट्रोक आ रहा है तो। चलिए ठीक है, इतना समझ के इसको नोट करिए। अब आगे देखते हैं, जैसे एक एग्जांपल है बॉय, इसको नोट करके रखिएगा, आई, now, enjoy और म्यूजिक, इसको आपको हर पेज के टॉप पे लिख के रखना है। ठीक है, first, third, first and third place. Alright, अब आपको लिखना है बॉय।
बॉय में कौन सा आ रहा है डिफ्टोंग, बताएंगे एक बार, कमेंट करेंगे। बी ओ वाई, ऑय का आ रहा, कहाँ पे? फर्स्ट प्लेस पे। बॉय, बॉयल लिखना है, बॉयल, बी के साथ अपवर्ड एल, ऑय का डिफ्टोंग यहाँ पे लग गया, ठीक है, क्लियर। म्यूल लिखना है, म्यूल क्या आया है? ई और ऊ का साउंड आया है, यही ध्यान देना है। कहाँ पे चला गया? दूसरे के बिफोर में चला गया है ना, थर्ड प्लेस का वॉवल साउंड था, डिफ्टोंग था यहाँ पे, म्यूल हो गया। वैल्यू हो गया, या फिर अगर ड्यूटी लिखा जाए, ड्यूटी, ड्यूटी, ई और ऊ का साउंड आया, सबसे पहले डी को थ्रू the line बनाएंगे, फिर टी बनाएंगे, ठीक है। तो डी के आफ्टर का जो वॉवल साउंड था टी के बिफोर में चला गया, फिर टी के बाद आपने वॉवल साउंड यहाँ पे दे दिया, क्या हो गया? ड्यूटी। ऑलराइट, अब ये डिफ्टोंग्स आपने पढ़ लिए, अब आगे देखते हैं जॉइंट डिफ्टोंग किसको कहते हैं। जॉइंट डिफ्टोंग्स का मतलब क्या होता है, जैसे कि आप फ्रेजोग्राफी पढ़ते हैं या जॉइनिंग्स पढ़ते हैं तो उसी तरह से जॉइंट डिफ्टोंग होता है। जॉइंट डिफ्टोंग का पर्पस ये है कि आपकी आउटलाइंस जितनी जल्दी बन सकें, ठीक है। शॉर्ट हैंड में वर्ड्स को शॉर्ट करना होता है और जल्दी बनाना होता है, तो एक दूसरे में ज्वाइन करते हैं। अब जॉइंट डिफ्टोंग्स में एक रूल है कि आउटलाइंस आपकी रीडेबल एंड राइटेबल होनी चाहिए, ठीक है। एज एग्जांपल जैसे हमको लिखना है टाइम, ठीक, तो टाइम में मैंने टी और एम बनाया, उसके बाद आई का डिफ्टोंग हमने पेन उठा के बनाया, ठीक है। बट अगर यही आपको लिखना है आइटम, तो क्या आप आई के डिफ्टोंग के साथ टी एम एक साथ बना सकते हैं? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि टी और एम तो बन ही रहा है और यहाँ पे आई आपको बाद में लगाना पड़े, इससे अच्छा कि आप इसको ज्वाइन करके ही इस तरह से लगा दें, तो ये आपको बनाने में भी इजी है और पढ़ने में भी इजी है। तो इसी को क्या बोलते हैं? जॉइंट डिफ्टोंग बोलते हैं, क्योंकि डिफ्टोंग्स के जो साइन हैं जैसे कि आई, now, enjoy, music, ये चारों अलग अलग हैं, ठीक है। वॉवल साउंड की तरह से नहीं है कि डॉट और डैश से आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। डिफ्टोंग्स अलग अलग है, तो अगर आप इसको यहाँ पे भी बनाते हैं तो इसको भी क्या पढ़ेंगे? आई ही पढ़ेंगे, ठीक है। अब जॉइंट डिफ्टोंग्स में कुछ वर्ड्स हैं जिनको और देखिए, जैसे आपका हो गया आइडल, आइडल, आई के साथ डी और एल ज्वाइन कर दिया हमने, क्या हो गया? आइडल हो गया। तो इसे क्या बोल रहे हैं? जॉइंट डिफ्टोंग बोलते हैं। जैसे आई भी आपको लिखना है, आई बनाया, वी बना दिया, क्या हो गया, आई वी हो गया, ठीक है। आइस लिखना है, आई के साथ क्या बनाया, एस बना दिया, क्या हो गया, आइस हो गया, ठीक। I R लिखना है, आई बनाए, डाउनलोड are बना दी, I R. जिस किसी को भी कोई डाउट हो किसी भी वर्ड में, वो वर्ड कमेंट कर सकता है, या फिर आपको अगर किसी रूल में प्रॉब्लम हो रही हो किसी भी चैप्टर में, तो आप कमेंट कर सकते हैं कि सर जैसे रूल नंबर एक सौ उनतीस आपको नहीं आ रहा है, ठीक है, तो आपने वो कमेंट कर दिया। पंद्रह रूल नंबर आपको नहीं आ रहा था, आपने वो कमेंट कर दिया, तो मैं अगली वीडियो में आपको समझा दूंगा कि वहाँ कैसे बन रहा है, ठीक है। आगे देखिए, अब बात आती है यू की। यू को समझिएगा, यू यू का जो डिफ्टोंग है, यू का डिफ्टोंग किसी भी वर्ड में अगर ज्वाइन होता है तो उसी डायरेक्शन में वो मूव कर जाता है। एज एग्जांपल, जैसे आपको लिखना है वैल्यू, तो आपने वैल्यू लिखा। एक तरीका है कि आपने पेन को उठा के यू को इस तरह से बनाया कि यू का शेप ऐसे है और ऐसे ही आपने बना दिया। बट अगर आप इसको ज्वाइन करते हैं तो वैल्यू में यू चला जाएगा उस तरफ, मतलब कि इसकी जो पोजीशन है वो चेंज होती रहती है वर्ड के अकॉर्डिंग। जैसे आपको आर्ग्यू लिखना है तो आपने आर्ग्यू में इस तरह से यू बना दिया, ठीक है। मैथ्यू लिखना है तो मैथ्यू में इस तरह से यू आपका बन गया, ठीक, क्लियर। बट अगर आप ड्यूटी बनाएंगे तो आपको ड्यूटी में यू को उठा के बनाना पड़ेगा। अगर ज्वाइन हो रहा तो उसी डायरेक्शन में वो मुड़ जाएगा जिस डायरेक्शन में वो स्ट्रोक जा रहा होगा। जैसे कि इसमें टी एच जा रहा है, इसमें के जा रहा है, ठीक है, जी जा रहा है। क्यू आपको लिखना है, न्यू लिखना है, एन के साथ you, new हो गया, एम के साथ यू, क्या हो गया, म्यू हो गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये यू का डिफ्टोंग है। ऑलराइट, तो आपने डिफ्टोंग्स क्लियर हो गया। चलिए आगे देखते हैं। अब बात की जा रही है ट्राइफॉन्स की। ट्राइफॉन्स क्या है? ट्राइफॉन्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको कि ट्राइफॉन्स के नाम से डर लगता है, समझ में ही नहीं आता कि है क्या चीज़ है। तो फर्स्ट थिंग आपसे ये क्लियर कर देना चाह रहा हूँ कि ट्राइफॉन्स जहाँ पे तीन वॉवल साउंड एक साथ आ रहे हों उनको ट्राइफॉन्स बोलते हैं। समझना कैसे और पढ़ना कैसे है। जैसे कि आपने एक वर्ड लिखा डर। अब इसके बीच में जो मच का वॉवल साउंड है वो आपने पढ़ा गया नहीं पढ़ा, लेकिन वो पढ़ा गया, मतलब कि आ गया, अपने आप आ गया। उसी तरह से ट्राइफॉन्स भी होते हैं कि जैसे आपके I, now, enjoy and music, ये चार डिफ्टोंग्स हैं। इन्हीं चार डिफ्टोंग्स में मतलब कि दो दो वॉवल साउंड्स के साथ एक्स्ट्रा एक कोई वॉवल साउंड जो ऐड होगा उसको क्या बोलेंगे? ट्राइफॉन बोलेंगे। जैसे कि आपने आई के साथ एक्स्ट्रा टिक लगा दिया यहाँ पे, ठीक है, क्या हो गया? आई के साथ टिक लगा दिया नीचे की तरफ, ट्राइफॉन हो गया। नाव के साथ टिक लगा दिए ऊपर की तरफ, ट्राइफॉन हो गया। एंजॉय के साथ लगा दिए और म्यूजिक के साथ भी लगा दिए। तो एक एक टिक लगाने पे क्या हो रहा है? ये आपका ट्राइफॉन बन जा रहा है। तो ये सारे ट्राइफॉन्स हैं, इसको नोट करिए। कौन सा है? आई का है, नाव का है, ठीक है, एंजॉय का है और म्यूजिक का है, ठीक। I now enjoy music. अब इसमें आ और ई के साथ एक एक्स्ट्रा वॉवल साउंड ऐड हो रहा है, तो इसको क्या बोले? ये आई का डिफ्टोंग है, ठीक। आपको यूज सिर्फ डिफ्टोंग्स करने हैं, मतलब साउंड जो है वो डिफ्टोंग का लेना है, ट्राइफॉन्स अपने आप वो पढ़ा जाएगा आपसे। एग्जाम्पल्स देखते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ मैंने जो बताई थी प्रोनाउंसिएशन, अगर आपकी सही है तो सही कर ले जाएंगे, नहीं है तो कोशिश करिए कि उसको सही पढ़िए। पहले डिफ्टोंग्स पढ़िए, उसके बाद वर्ड पढ़िए, अपने आप आप ट्राइफॉन निकाल ले जाएंगे कि कौन सा है। एज एग्जाम्पल, जैसे कि क्या लिखा हुआ है, एक बार साउंड आप बोल के देखेंगे जरूर। डायरी, आई का यहाँ पे लिखा हुआ डिफ्टोंग आया, उसके साथ ए आ गया, ये क्या है? ये ट्राइफॉन बन गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तीन वावल साउंड है, आ ए आई आ गया, फिर उसके बाद ए एक्स्ट्रा साउंड है, तो क्या हो गया? डी आर आपको बनाना है, डायरी, ठीक है, क्या बोलेंगे? डायरी। फिर लॉयल, लॉयल, ऑय के साथ ए का साउंड आया है, ऑय के साथ एक्स्ट्रा डिफ्टोंग मैंने दे दिया, क्या हो गया? ट्राइफॉन हो गया एक्स्ट्रा टिक देने पे, ठीक। टावल, क्या हो गया? टावल, आओ का डिफ्टोंग यहाँ पे यूज हुआ है, उसके साथ ई यहाँ पे क्या गया? एक्स्ट्रा साउंड आ गया, तो क्या बन गया? ट्राइफॉन बन गया। कैसे यूज करेंगे? थ्रू the line बनाएंगे, आओ का डिफ्टोंग आपने बनाया, एक्स्ट्रा टिक लगा दिया, ठीक, क्या हो गया? टावल। आगे देखिए, एटेन्यूएट, Attenuate, attenuate, new के साथ एक्स्ट्रा टिक लगाने पे क्या हो गया, एट का साउंड निकल के आ रहा है, ठीक है, न्यू एट, तो इसको क्या बोलेंगे, ट्राइफोन्स बोलेंगे। पढ़ेंगे कैसे अगर पढ़ना होगा तो, जैसे एटे आपने पढ़ा, एन पढ़ा, एटेन पढ़ा, न्यू पढ़ा, एटेन्यूट हो गया, एटेन्यूएट आपने पढ़ लिया, ठीक है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना उसमें। Fewer, F E W E R, fewer, few आया, फ्यू आपने बनाया था, फ्यू कैसे बनेगा, एफ के साथ यू बनेगा, फ्यू, फिर आर का साउंड आ गया, क्या हो गया, फ्यूअर हो गया, मतलब कि यू के साथ एक्स्ट्रा साउंड आया है तो क्या हो गया, यू का ट्राइफोन यहाँ पे यूज हुआ है, फ्यूअर, ठीक। आगे देखेंगे R I O T, rat, R T बनाया, आई के साथ टिक लगा दिए, क्या हो गया, रैट हो गया, ठीक है। इंजीनियस, इंजीनियस, ठीक है, एन जी न्यूएस। साउंड पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट साउंड कौन कौन से मैं बता दे रहा हूँ। जैसे कि आप फर्स्ट प्लेस पे बनाते हैं कौन सा, डैट का, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बच्चे बहुत ज़्यादा गलतियाँ करते हैं, उसको साउंड दे नहीं पाते, दैट की जगह आ बोल देते हैं या अ बोल देते हैं, ठीक है। जैसे एटेन्यूएट है, अब एटेन्यूएट बोल दिया, ऐसा नहीं है, ए का साउंड है तो ए आप बोलेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखें, एब्रीविएटेड डब्ल्यू। अब यहाँ पे डब्ल्यू की बात की जा रही है, डब्ल्यू आप सभी ने देखा होगा, नहीं देखा, ध्यान से समझिएगा, आपके शॉर्ट हैंड में शॉर्ट करना यहीं से स्टार्ट हो रहा है कि आउटलाइंस को शॉर्ट कैसे किया जा रहा है। तो आज डब्ल्यू को हम शॉर्ट करके दिखाते हैं, शॉर्ट मतलब कि छोटा करेंगे। अभी तक आप डब्ल्यू कैसे बना रहे थे, आर के साथ इनिशियली हुक लगा के डब्ल्यू बनाते थे, ठीक है, इसको एब्रीविएटेड डब्ल्यू बोलते हैं। अब डब्ल्यू को कैसे यूज करेंगे, एक राइट सेमी सर्कल से यूज करेंगे। जैसे आपका सर्कल है, ठीक है, सर्कल का राइट पार्ट आपने ले लिया, क्या हो गया, राइट सेमी सर्कल हो गया। तो राइट सेमी सर्कल इतना बड़ा नहीं बनाना है, छोटा सा बनाना है, ठीक है, यू की तरह से, जैसे आप यू बनाए थे उसी तरह से। तो राइट सेमी सर्कल से क्या पढ़ रहे हैं, डब्ल्यू पढ़ रहे हैं, ठीक। अब इसका यूज कब करना है, डब्ल्यू तो ये वाला भी है, ठीक है, धमाल पिक्चर में भी डब्ल्यू था एक, तो इस डब्ल्यू का यूज कैसे करना है आगे देखिए। डब्ल्यू के बाद अगर के, जी, एम या फिर आर आता है, K G M R, K G M R upward and downward दोनों की बात हो रही है, ठीक है। तो W के बाद अगर K आता है, G आता है, M आता है या फिर R आता है तो W का सेमी सर्कल यूज करेंगे। जैसे कि हो गया एग्जांपल वेक, डब्लू बनाया, के बना दिया, ए का साउंड कहाँ चला गया, सेकंड प्लेस पे चला गया। अब इसमें ध्यान दीजिएगा कि आप फर्स्ट टाइम कोई भी आउटलाइन शॉर्ट कर रहे हैं तो जब भी शॉर्ट हैंड में कोई भी आउटलाइन को शॉर्ट किया जाता है, ठीक है, किसी को भी, जैसे आर हो गया या फिर अभी आपने डब्लू को किया, बहुत सारी चीज़ें आगे शॉर्ट करेंगे, तो जो भी शॉर्ट किया हुआ है, जैसे आपने वेक लिखा, ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वेक, तो डब्लू का जो वॉवल साउंड है फुल आउटलाइन में अगर हम बनाते हैं तो इस तरह से बनेगा, ठीक। के के बिफोर का फर्स्ट सेकंड थर्ड प्लेस तीनों खाली है, हमने डब्लू बनाया, के बनाया, तो के का first second third place before का ऊपर हो गया, आफ्टर का नीचे हो गया, है ना। तो डब्लू के जो आफ्टर का साउंड होगा थर्ड प्लेस का तो ट्रांसफर होता ही था, बट अगर आउटलाइन शॉर्ट हो गई है तो तीनों ही ट्रांसफर हो जाएंगे। जैसे आपको लिखना है वॉक, ठीक है, वॉक, तो डब्लू के साथ आपने के बनाया, फर्स्ट प्लेस पे वॉवल साउंड आपने यहाँ पे दे दिया, क्या हो गया, वॉक हो गया, ठीक है। वॉकिंग लिखना है, वॉकिंग हो गया, क्लियर, समझ में आया कि डब्लू को अगर आप शॉर्ट कर रहे हैं तो डब्लू के बाद जो वॉवल साउंड वॉवल साउंड आएगा वो ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है, कहाँ पे, अगले स्ट्रोक के बिफोर में। अगर आपको लिखना है वे लिखना है, वे, अब क्या करेंगे, डब्लू आपने बनाया, वॉवल साउंड दे दिया, क्योंकि यहाँ पे के जी एम आर तो है नहीं, के जी एम आर होगा तभी वो शॉर्ट होगा, नहीं तो नहीं होगा। चलिए आगे देखिए कुछ और एग्जांपल्स हैं, जैसे कि विग, विग, तो डब्लू के बाद कौन सा साउंड आया, थर्ड प्लेस का साउंड आया, डब्लू बनाया, जी बनाया, थर्ड प्लेस का साउंड हमने दे दिया, क्योंकि हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक है तो थ्रू the line लेकिन नहीं जाएंगे, ठीक है, ऑन the line ही लिखेंगे। वुमैनिस लिखना है, वुमैनिस, वो का साउंड यहाँ पे दिया, मैं, एन के बाद थर्ड प्लेस का साउंड यहाँ पे, वुमैनिस, ठीक। वेयर लिखना है, डब्ल्यू ई ए आर, क्या बोलेंगे, वेयर बोलेंगे, वेयर नहीं बोलते इसको। सेकंड प्लेस का साउंड लगा है कौन सा, हैवी डॉट लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, क्या हो गया, वेयर हो गया। तो डब्ल्यू का जो वॉवल साउंड है कहाँ पे लगा है, आर के बिफोर में, आर का बिफोर किधर है, लेफ्ट साइड में, आफ्टर कहाँ है, यहाँ है, तो डब्ल्यू के साथ जो आर बना है, डब्ल्यू का साउंड कहाँ आ गया, यहाँ पे आ गया, ठीक है, क्लियर, क्योंकि आर के बाद जो वॉवल साउंड होगा वो वहाँ पे आएगा, और अगर साउंड आएगा तो आर अपवर्ड चला जाएगा, ठीक है। जैसे वेरी लिखना होगा तो आर अपवर्ड चला जाएगा, ठीक। नोट करिए इसको, वर्ड्स नोट करते रहा करिए, ठीक है।
अब एक रूल बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से समझिएगा। जब भी कोई भी स्ट्रोक हम शॉर्ट करते हैं, चाहे इनिशियल स्ट्रोक शॉर्ट किया हो या फाइनल स्ट्रोक शॉर्ट किया हो, अगर इनिशियल स्ट्रोक के पहले कोई वॉवल साउंड आ रहा है तो उसकी फुल आउटलाइन हम यूज़ करेंगे। एज एग्जांपल, जैसे कि आपने डब्लू बनाया था तो डब्लू को शॉर्ट किया, ठीक, वेक के लिए या विग के लिए, तो डब्लू के बाद जो वॉवल साउंड्स आ रहे हैं वो के के बिफोर में ट्रांसफ़र हो जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि के के पास ऊपर स्पेस है, उसने कहा कि यहाँ पे लगा सकते हो। बट अगर डब्लू के पहले कोई साउंड आ जाए, जैसे अवेक आ गया, तो हम क्या करेंगे, डब्लू को पूरा बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पे वॉवल साउंड को रिप्रेजेंट करने के लिए आपके पास फुल आउटलाइन होनी चाहिए। तो आपने डब्लू को पूरा बनाया, अवेक का साउंड आपने इस तरह से लिखा, ठीक है, अवेक हो गया या फिर अवेयर हो गया, अवेयर में भी हम इस तरह से बनाएंगे, ठीक, क्योंकि डब्लू के पहले अगर कोई भी वॉवल साउंड आ रहा है तो डब्लू को हम फुल स्ट्रोक में यूज़ करेंगे। फॉर that reason, क्योंकि यहाँ पे हमको वॉवल साउंड्स को रिप्रेजेंट भी तो करना है। डब्लू के आफ्टर वाला तो हम कर देंगे उसके अगले स्ट्रोक के, बिफोर वाला नहीं कर पाएंगे। तो कोई भी आउटलाइन आप शॉर्ट कर रहे हो, चाहे एस कर रहे हो, चाहे जेड कर रहे हो, या फिर कुछ भी कर रहे हो, आ, आगे आपको बताया जाएगा। तो इसको ध्यान रखिएगा कि initial and final vowel sound requires full stroke, ठीक है, क्लियर हो गया। डाउट किसी को भी हो कमेंट करके पूछ लेंगे, ठीक है, क्योंकि डाउट के साथ साथ आगे बिल्कुल भी नहीं बढ़ना चाहिए। क्लियर। अब इसमें इस चैप्टर में आपके जो ग्रामलॉग्स दिए हुए हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, चलिए इसको देखते हैं। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए कर लीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। और जो लोग लाइव क्लास करना चाहते हैं लाइव क्लास भी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं पहले how, how का डिफ्थोंग ऑन the line बन गया, क्या हो गया, ग्रामलॉग बन गया, हाउ हो गया, ठीक है। Y, Y, U, U on the line बनेगा, ठीक है। बियॉन्ड अबव the line, ठीक है, बियॉन्ड पढ़ेंगे उसको। लार्ज, लार्ज डार्क बनेगा अबव the line, ठीक है, कैसा बनेगा, डार्क बनेगा, ठीक है, लार्ज। आगे देखिए can above the line बनेगा कैन, ठीक है। कम ऑन the line बनेगा कम। फिर इसके बाद है गिव, इसमें बुक में आपके गिव, गेव, गिवन तीनों ही सेम दे रखा है, आपको ऐसा नहीं करना, आपको अलग अलग बना लेना है। गिव आपने जी बनाया, ठीक है, डार्क करके बनाया, गिव बना लिए। गिव लिखना होगा तो क्या करेंगे, जी के साथ एक ऊपर की तरफ छोटा सा हुक दे देंगे, इसको क्या बोलते हैं, we hook बोलते हैं। और गिवन के लिए क्या करेंगे, एक छोटा सा हुक नीचे की तरफ दे देंगे, इसको क्या बोलेंगे, गिवन बोलेंगे। तो आपको दोनों की ही प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, गिव की भी करनी है, गिवन की भी करनी है और इस वाले गिव की भी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। इसको आप नोट कर लीजिए एक बार। दो और बचे हुए हैं आपके, for and have. For above the line F से बनेगा, have on the line बनेगा, ठीक है, वी से। डार्क लाइट एक बार मैं आपको और बता दे रहा हूँ। हाउ आपका लाइट बनेगा, वाई लाइट बनेगा, you light बनेगा, बियॉन्ड लाइट बनेगा, कम can light बनेगा, लार्ज डार्क बनेगा, गिव लाइट नहीं बल्कि डार्क बनेगा, गिव भी डार्क रहेगा और गिवन भी डार्क रहेगा, ठीक है, हैव भी आपका डार्क रहेगा। सारे ग्रामलॉग्स को नोट करिए। प्रैक्टिस कैसे करनी है, एक पेज में सिर्फ चार चार ग्रामलॉग्स आपको लिखने हैं और सारे ग्रामलॉग्स की प्रैक्टिस करनी है पूरे लाइन पे आपको बना बना के। I hope आपको चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, करते नहीं आप लोग। चलिए कुछ आगे भी बता दे रहा हूँ। एक्सरसाइज नंबर नाइनटीन एक बार मैं रीड कर रहा हूँ, आप देख के इसको समझिए कि साउंड कौन कौन सा आ रहा है, क्योंकि प्रोनाउंसिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए देखें, फर्स्ट लाइन में है, do you feel it right to give the boy so much money question mark, can you come to Edinburgh. ठीक है, स्पेलिंग इसकी क्या होगी, एडिनबर्ग लिखेंगे स्पेलिंग में। साउंड क्या होगा, Edinburgh for the fourth week of May, full stop question mark. I have given the cheque to my nephew, he should go and see the large ship lying beyond the buoy. How can the beauty of the isle, isle की स्पेलिंग देखिए, क्या स्पेलिंग है आइल के, क्या बोलेंगे, आइल बोलेंगे। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान दीजिए कि आई के साथ जो एल बना हुआ है, ठीक है, चलिए अभी बताता हूँ, इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। Isle fail to appeal to the duke, do they assume the china to be genuine, ठीक है। अब यहाँ पर रूल नोट करिएगा आई का, आई के साथ अगर क्या आता है, के आता है, आई के साथ अगर के आ रहा है, एम आ रहा है और एल आ रहा है, कौन सा? अपवर्ड वाला एल। तो आई का सिर्फ हाफ पोर्शन आप बनाएंगे उसके साथ, जैसे आई फुल है तो सिर्फ ये वाला आपको यूज़ करना है। आई के साथ बनाया आपने के, आई के साथ एम एंड I के साथ अपवर्ड एल। ये आपके अगले चैप्टर में इक्कीस वाले एक्सरसाइज में दिया हुआ है। इसको क्या बोलेंगे? I can, I am, I will, या फिर आइल भी पढ़ते हैं। क्या? I S L E, आइल पढ़ते हैं इसको, जैसे आपके बुक में दिया हुआ है अभी, ठीक है। I will भी इसको पढ़ते हैं, आइल भी पढ़ते हैं। सेंटेंस के अकॉर्डिंग आप उसको अरेंज करेंगे कहाँ पे कौन सा पढ़ा जाएगा। इसको नोट कर लीजिए, आपके अगले चैप्टर में है, ठीक है, अभी बता दिया गया। एक्सरसाइज नंबर ट्वेंटी भी मैं रीड कर दे रहा हूँ, इसको भी देख लीजिए। और अगर आपको डिक्टेशंस लिखने हैं इसके तो आप चैनल पे जाके प्लेलिस्ट बनी हुई है, इसमें लिख सकते हैं। How can you attach the wire to the high chimney? They were due to arrive at five but were delayed, not delayed, delayed on the line बनेगा, ठीक है। A long time at peak, you should verify, verify नहीं होता, verify होता, on the line बनेगा। Each item on the bill. Do you like the new tire you have had put on the car? Few of the party knew why you had to go to Newquay. बहुत लोग फंसते हैं इस वर्ड में, क्या है? Newquay. On the tenth of July at the outset. Newquay on the tenth of July. A week ago I saw Doyle, but he had no time to give to my work. He had to hurry for the boat. Clear? चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर अच्छी लगी लाइक करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। और अगर आपको लाइव क्लासेस चाहिए हमारी तो आप कमेंट कर सकते हैं या दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, जिसमें कि आपको लाइव सेशन दिया जाता है। सारी क्लासेस आपके लाइव चलेंगे और आपके सारे डाउट्स क्लियर किए जाएंगे, वहाँ पे पढ़ाया जाएगा, फुल कोर्स रहता है, ठीक है। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you.